Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. Discuss करेंगे Inclusive Education यानी समावेशी शिक्षा को, जो कि CTET में पाँच नंबर का टॉपिक है। मिनिमम पाँच तो आते ही हैं, ज़्यादा आपके अदर सब्जेक्ट्स में भी देखने को मिल सकते हैं। और बाकी के जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जैसे चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, जेंडर है, इस तरह के जो छोटे छोटे चैप्टर्स हैं वो भी यहाँ कोशिश करते हैं हम घुमा फिरा के इंक्लूड कर सकें, ताकि आपका जो मार्क्स हैं एक तो वो ज़्यादा बन पाए CTET में, और दूसरा एक अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो, क्योंकि एक तरह से सेंटर है। अगर आप देखें चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन या बच्चों के भले का एक बहुत अच्छा चैप्टर है, ये कह सकते हैं। तो Inclusive Education को समझेंगे और Inclusive Education किस तरह से जुड़ी हुई है गिफ्टेड चिल्ड्रन, डिसेबल्ड चिल्ड्रन, या कौन से बच्चे इंक्लूसिव स्कूल में पढ़ सकते हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, क्या चीज़ें हैं जिनका हमें ध्यान रखना है जिससे जो शिक्षा है वो सभी तक पहुंच सके बेहतर तरीके से। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, whatever you feel connected with. बिल्कुल होपफुली आप लोग बेहतर होंगे। एक मिनट मैं थोड़े से कमेंट्स आप लोग के बड़े करती हूँ ताकि देख पाऊँ प्रॉपर। एक सेकेंड रुकिएगा। हाँ बिल्कुल, हाँ शेफाली, सभी नए पुराने सभी लोगों को welcome है भाई। और कुछ सीखेंगे एकदम इसको समराइज्ड वे में, एकदम होता है ना, मतलब एकदम बिल्कुल ब्लेंडेड एक मटेरियल रहेगा Inclusive Education का, जिसको कम समय में ज़्यादा चीज़ें आप समझ पाएँ। स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल मैं एकदम अच्छी हूँ, होपफुली आप सभी बेहतर होंगे। इसके बाद एक और सेशन होगा क्वेश्चन आंसर का, तो इसको खत्म करेंगे आधे घंटे में या जितनी भी देर लगेगी, और फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे जो आपके सारे एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल हैं। ठीक, स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल हाँ, ये सभी टॉपिक्स में, सभी टॉपिक मतलब सभी एग्जाम्स में काम आता है। CTET का तो क्योंकि सिलेबस में गिवन है पांच नंबर, इसलिए मैंने बोला है। बाकी D plus B, KVS, NVS, UP-TET, HTET, REET सभी में आता है। Inclusive Education ऐसा आज की डेट में कोई एग्जाम नहीं है जहां Inclusive Education को ना पूछे। ठीक, तो स्टार्ट करेंगे Inclusive Education. बहुत अमेजिंग सा टॉपिक है और बहुत ही अमेजिंग दिन पर हम आज इसे कर रहे हैं। आप सभी लोगों को शायद पता होगा आज वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और Inclusive Education कहीं ना कहीं उससे जोड़ता है हमें। ठीक, तो Inclusive Education यानी समावेशी शिक्षा। बेसिकली Inclusive Education है क्या, तो एक सिंपल लाइन में हम इसको सम अप कर सकते हैं कि भाई segregation is against the law of nature. भाई अभी मेरे को आइडिया नहीं है DSSSB exam date का, मे बी दे दें या दे दी हो, अभी शाम से तो मुझे फुर्सत नहीं मिली है तो मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकती, है ना। यहाँ आ जाओ, ये टॉपिक देख लो पहले, बाद में डिस्कस कर लेंगे जो भी हुआ होगा। Inclusive Education या समावेशी शिक्षा, तो ये कहती है segregation एक लाइन में ये समअप कर सकते हैं हम इसको, is against the law of nature. Hopefully आप देख पा रहे होंगे, द लॉ ऑफ नेचर, यानी जो अलगाव है वो नेचर के नियमों के यानी प्रकृति के नियमों के खिलाफ है अलगाव। तो सिंपल बिल्कुल एक, एक सेंटेंस में बात खत्म होती है कि जिस तरह से प्रकृति जो मदर नेचर है हमारी, वो सभी को अपने अंदर इंक्लूड करती है, समाहित करती है, उसी तरह से अगर मैं बात करूं तो हमें भी अपने स्कूल्स में या दुनिया में या स्पेशली एज टीचर्स बच्चों को, हर प्रकार के बच्चों को, चाहे उनके अंदर कोई भी डिफरेंस हो, डिफरेंसेस हम सभी में हैं, एक जैसा कोई नहीं होता, कोई भी दो ट्विंस भी एक जैसे बिल्कुल नहीं होते, उनमें भी डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं, बिल्कुल शिप्रा ने कहा है 29 नवंबर को एग्जाम है DSSSB PRT का। मुझे लग रहा है अभी दीदी का कॉल भी इसीलिए आ रहा था। खैर ये वाला DSSSB भी गया, आप कोई बात नहीं, आप लोग तैयारी कीजिए। तो खैर इट्स ओके, मेरे को उम्मीद थी DSSSB कुछ ना कुछ धमाका करेगा। Segregation is against the law of nature. Inclusive education पढ़ लेते हैं, आ, काम कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। हाँ, ये सभी के लिए कॉमन टॉपिक है। सेग्रीगेशन का मतलब होता है अलगाव। भाई अलगाव क्या है? जो आपकी प्रकृति है उसके नियमों के खिलाफ है, ठीक है। कैसे भाई? जिस तरह जो आपकी प्रकृति है, नेचर है, वो अपने अंदर एक सांप से लेके, एक शेर से लेके, एक इंसान से लेके, एक जर्रा जर्रा मतलब उसके अंदर समाहित है, ठीक है। ऐसा तो नहीं होता ना जो सन है आपका, जो सूर्य है, वो भी रोशनी सभी को बराबर देता है, चाहे आप B M, BMW में चल रहे हो, चाहे आप व्हील चेयर पर हो, चाहे आप दौड़ लगा रहे हो, ठीक है। तो वो इक्वल है। जो नेचर आपको सब कुछ देती है वो इक्वली देती है, एक इक्वल, कोई वहां पे सेपरेशन नहीं है, इक्वालिटी है। तो उसी तरह से जब आपकी नेचर आपको डिफरेंशिएट नहीं करती किसी भी अंतर के बावजूद, तो आप एज ह्यूमन बींग्स डिफरेंशिएट नहीं करेंगे बच्चों को किसके बावजूद या in spite of any difference. अब ये डिफरेंस कैसे हो सकते हैं? कल्चर का डिफरेंस हो सकता है, भाई बच्चे अलग अलग संस्कृति से आ सकते हैं, जेंडर अलग हो सकता है, है ना, सोसाइटी कहें या लैंग्वेज कहें वो अलग हो सकती है, मेंटल डिफरेंसेस हो सकते हैं, भाई मेंटल एबिलिटीज सबकी सेम नहीं होंगी, ठीक है, मेंटल एबिलिटीज अलग हो सकती हैं, कास्ट, क्रीड, रेस, इन सब का डिफरेंस हो सकता है, फिजिकल एबिलिटीज अलग हो सकती है, इंटरेस्ट्स अलग हो सकते हैं, ठीक। तो बहुत सारे डिफरेंसेस हो सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल नहीं, डीएलएड किया है मैंने, हाँ।
ठीक है, बिल्कुल। तो किसी भी आधार पर कोई भी डिफरेंस हो, चाहे चाहे बच्चा दिखने में कैसा भी हो, बच्चा बोलने में कैसा भी हो, बच्चे को आ, चलने में कैसा भी हो, कुछ भी हो, अच्छा हो बुरा हो, सब आपके लिए अच्छा है। आप सबको इंक्लूड करेंगे और उनकी नीड्स के अकॉर्डिंग, उनकी आवश्यकताओं के अनुकूल आप अपने एजुकेशनल एक्टिविटीज को प्लान करेंगे, अपने करिकुलम, अपना जो भी आपके हाथ में उसको उस तरह से प्लान करेंगे। ये कहता है Inclusive Education, किसी भी आधार पर किसी में भी अंतर ना करना। ठीक, अगर हम बात करें यहां तो टीचर को भाई इंक्लूसिव स्कूल्स क्या हैं? अब इंक्लूसिव स्कूल्स वो स्कूल्स जहां पर एक कॉमन सिस्टम में एक स्पेशल चाइल्ड भी पढ़ सके, एक नॉर्मल बच्चा भी पढ़ सके, एक गिफ्टेड बच्चा भी पढ़ सके, है ना, सभी तरह के, कोई भी किसी भी तरह का डिफरेंस हो, चाहे गिफ्टेड हो, स्पेशल हो, नॉर्मल हो, कुछ भी हो, ठीक, वो सब पढ़ सके यहाँ पर। ठीक, सिर्फ जिनका जो मेंटली रिटार्डेड है उनके लिए स्कूल्स अलग होते हैं बहुत बार, जिनका आईक्यू लेस देन 70 होता है उनके लिए आप जानते हैं बॉर्डर लाइन होता है 70, तो उसके नीचे जो भी होगा फिर उनको स्पेसिफिकली जरूरत होती है कि अलग से एजुकेशन, एक्सक्लूसिव एजुकेशन दी जाए। ठीक है, तो एक तो बात ये हुई। यहाँ पे जो स्कूल सिस्टम है वो अपने सिस्टम में चेंज करता है बच्चों की आवश्यकताओं के अनुसार Inclusive Education में, क्योंकि यहाँ पे हर प्रकार का बच्चा इंक्लूडेड है। ठीक है, बहुत बढ़िया सपना सिंह। आज तो बहुत सारे लोग डी प्लस बी का ही डिस्कशन करेंगे पूरे टाइम, कमेंट्स में टॉपिक पढ़ लो फिर डिस्कस कर लेंगे। धन्यवाद। हम्म, ठीक है। तो एक नॉर्मल स्कूल में सभी को, एक कॉमन स्कूल सिस्टम में सभी को शामिल करना। भाई हमने देखा पहले क्या होता था, स्पेशल स्कूल्स हैं अलग, या अभी भी हैं, ठीक है, स्पेशल स्कूल्स हैं। इसके अलावा इंटीग्रेटेड एजुकेशन आ गया तो इंटीग्रेटेड स्कूल्स हमने बना दिए, हमने नॉर्मल स्कूल अलग कर दिए, ठीक। तो इन सबको बेसिकली जो नॉर्मल नहीं है, जिसका आईक्यू क्या है 90 से 110 के बीच में, वो नॉर्मल या एवरेज, बाकी सब अलग अलग कैटेगरीज में है या स्पेशल कह सकते हो, ठीक। तो ये स्पेशल भी यही है, नॉर्मल भी यही है, सभी तरह के बच्चे यही हैं एक कॉमन स्कूल में। अब इस कॉमन स्कूल में क्या होगा, टीचर्स को थोड़ा सा एडवांस होना पड़ेगा ताकि सभी की नीड्स के अनुसार आप चल सकें, ठीक है बात। तो ये समझना हमें थोड़ा सा जरूरी होगा। हम्म, बफरिंग यहां से नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। अब कुछ चीजों को हम समझ लेते हैं कि टीचर को क्या करना चाहिए फिर इस स्थिति में, जब बच्चे अलग हैं, उनकी एबिलिटीज अलग हैं। भाई कोई बच्चा हो सकता है सिंगल पेरेंट चाइल्ड हो, मतलब एक ही माँ बाप हो, तो भाई उसको तो उतना आ, प्यार से, या उसको तो उतने स्पेस नहीं मिल पाएगा ना, उतना केयर, या हो सकता है बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज से वो वंचित रह जाए। तो किसी भी आधार पर जो भी डेप्राइव्ड है या नहीं है, सबको एक साथ लेके चलना ही Inclusive Education है। यहाँ पे कुछ स्पेशल टीचर्स हो सकते हैं, नॉर्मल टीचर्स हो सकते हैं, है ना। बच्चा विजुअली चैलेंज हो सकता है, बच्चा फिजिकली चैलेंज हो सकता है, बच्चे को ऑर्थोपेडिक यानी हड्डियों से रिलेटेड समस्या हो सकती है, दिमाग से रिलेटेड समस्या हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक। तो टीचर को क्या करना है, टीचर को सेंसिटिव रहना है, ठीक है, सेंसिटिव रहेगा, संवेदनशील बच्चे की नीड्स के प्रति, ठीक। उसको सेग्रीगेट नहीं करना है, यानी कि अलग थलग नहीं बिठाना है कि अलग ग्रुप बना दिया, जो ब्लाइंड बच्चे हैं उनका अलग बना दिया। आपको हेट्रोजेनस ग्रुप्स का इस्तेमाल करना है, मतलब जिसमें अलग अलग एबिलिटीज के बच्चे हों, ठीक। डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन मतलब बच्चों की नीड के अनुसार आप इंस्ट्रक्शन देंगे, ठीक। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन को आप यूज कर सकते हैं बहुत ज्यादा, ठीक। ये सारी चीजें जिनको आप ध्यान में रख सकते हैं। भाई ऑडियो विजुअल एड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी को कम सुनाई देता है उसको आगे बिठा सकते हैं, है ना, जिसको देखने में प्रॉब्लम है उसको आगे बिठा सकते हैं, या थोड़ी सी आवाज को लाउड कर सकते हैं। अगर कोई थोड़ा सा बैकवर्ड बच्चा है जो धीमे समझता है उसके लिए थोड़ा सा हल्का सा स्लो कर सकते हैं, या और भी चार्ट वगैरह का यूज कर सकते हैं, है ना। जो गिफ्टेड बच्चा है उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा काम कर सकते हैं, उसको एनरिच्ड करिकुलम का सहारा दे सकते हैं। तो ऐसा ना हो कि जो गिफ्टेड है वो बोर हो जाए और जो धीमे सीख रहा है वो उसको समझ में ही ना आए, इतना तेज आप निकल जाएं। बैलेंस जो है आपको लेकर के चलना है, ठीक। तो आप सेंसिटिव रहेंगे, सेग्रीगेट नहीं करेंगे, नो सेग्रीगेशन, ठीक। ये सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का इस्तेमाल करेंगे, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन का इस्तेमाल करेंगे, अगर बच्चे गिफ्टेड हैं तो एनरिच्ड करिकुलम का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है बात। तो ये कुछ कुछ चीजें हुई। अब हमने दो चीजें समझी हैं, एक हमने समझा है Inclusive Education और दूसरा हमने सुना है इंटीग्रेटेड एजुकेशन, ठीक है। अब इंटीग्रेटेड और इंक्लूसिव में क्या डिफरेंस है, ये मेन मेन चीजें जो हमें Inclusive Education के बारे में समझनी जरूरी है। इंक्लूसिव और इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड पहले ही आ गया था, इंक्लूसिव हमने बाद में लागू किया है। इंटीग्रेटेड यानी एकीकृत शिक्षा और इंक्लूसिव यानी कि समावेशी शिक्षा, ठीक है बात। इंक्लूसिव में सबको सबको आपने शामिल किया है, लेकिन और उनकी नीड्स के अनुसार आपने प्लानिंग भी की है, ठीक है। नीड्स के अकॉर्डिंग प्लानिंग है या सूटेबल स्कूल्स बनाए हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ इंक्लूड कर दिया या कहूं तो एडमिशन दे दिया बच्चों को, हर प्रकार के बच्चे को एडमिशन तो मिल गया, लेकिन उसके लिए उतनी सुविधाएं नहीं है, ठीक है। सिर्फ एडमिशन दे दिया एक तरह से, उतनी सुविधाएं नहीं है। Inclusive Education में सिस्टम चेंज होता है बच्चे के लिए, ठीक है। बच्चे में चेंज नहीं कर रहे हैं आप, सिस्टम में चेंज कर रहे हैं। उसके अनुसार स्पेशल अगर टीचर की जरूरत है तो टीचर देंगे। अगर मैं बात करूं बच्चे के लिए फर्नीचर उस तरह का होना चाहिए, या अगर मैं बात करूं जैसे गवर्नमेंट स्कूल्स हैं यहाँ दिल्ली में, जो डीओई वाले स्कूल्स हैं ज़्यादातर, एमसीडी में मैंने कई स्कूल्स देखे हैं बट नहीं देखा वहाँ पे सीढ़ियाँ ही होती हैं, सिर्फ स्टेयर्स ही होती हैं। लेकिन जो डीओई डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के स्कूल्स हैं वहाँ पे देखा है रैंप बना हुआ है, ठीक है, रैंप जानते हैं आप, ताकि जो व्हीलचेयर वाला बच्चा है वो भी जा सके, या जो एक वैसाखी लेके आ रहा है उसके लिए भी आसानी हो थोड़ी सी। लेकिन सीढ़ी प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि सारे बच्चों के लिए जो ठीक है अच्छा है वो दौड़ के जा सकता है, सीढ़ी पे चल के जा सकता है, लेकिन जिसको फिजिकली प्रॉब्लम है वो चढ़ के नहीं जा पाएगा, ठीक। तो आपने क्या किया, जो नॉर्मल बच्चा है उसके भी काम आ जाए और जो स्पेशल बच्चा है उसके लिए भी आपने इस तरह का अपना एनवायरनमेंट बनाया हुआ है, बिल्डिंग को ऐसा बनाया हुआ है जिसको हम बाला कहते हैं, बिल्डिंग एज लर्निंग एड, कि बच्चे के लिए काम आ सके बेसिकली जो पूरी बिल्डिंग ही है, चाहे दीवारों पे आपने नए नए पोस्टर्स या कहानियां बनवाई हुई हैं, मतलब आपने हर चीज को रिसोर्स बनाया हुआ है, ठीक। तो बच्चे के अनुसार चीजें दी जाती हैं यहाँ पे Inclusive Education में। लेकिन इंटीग्रेटेड में क्या हुआ था, आपने एकीकरण तो कर लिया, हर प्रकार के बच्चे को आपने एडमिशन तो दे दिया, लेकिन बच्चे के अनुसार आपने परिवर्तन नहीं किए। यहाँ पे एक रिसोर्स रूम बना दिया, उसी में बच्चे के लिए कुछ हुआ तो हुआ, अदरवाइज नहीं। लेकिन यहाँ पे क्लास ही इस तरह की होती है कि बच्चे की नीड्स को ध्यान में रखा जाए। तो एक छोटा सा अंतर है इंटीग्रेटेड और इंक्लूसिव में। इंटीग्रेटेड में आपने एडमिशन दे दिया, कोई स्पेशल ध्यान नहीं है, एक अलग से इंक्लूसिव, एक अलग से रिसोर्स रूम बना हुआ है, वहीं जाएगा बच्चा अगर कुछ समस्या है तो, स्पेशल टीचर भी है तो है, नहीं तो नहीं है। लेकिन इंक्लूसिव में नॉर्मल टीचर भी ध्यान रखता है बच्चे की सारी नीड्स का, क्लासरूम से लेके करिकुलम से लेके हर चीज उस तरह से फ्लेक्सिबल है, ठीक है बात, बिल्कुल। बाला यानी बिल्डिंग एज लर्निंग एड। आप देखते हैं स्कूल्स की दीवारों पे आपका बहुत सारी पोएम्स लिखी होती हैं, है ना, बहुत सारा, अगर मैंने जैसे भी रैंप वाला एग्जांपल दिया तो हर बच्चे के लिए सूटेबल हो और बिल्डिंग से भी वो लर्निंग एड की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जैसे टीचिंग लर्निंग मटेरियल का आप यूज करते हैं तो आपकी बिल्डिंग भी उस तरह से काम में आ रही है, ठीक। तो ये एक बात हुई, बिल्कुल। हम्म भाई बाला मतलब बिल्डिंग एज लर्निंग एड, ठीक है बात। हम्म वॉइस बहुत चिल है। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें हम बात कर रहे थे अलग अलग प्रकार के बच्चे आते हैं Inclusive Education में, ठीक है। अगर मैं बात करूं Inclusive Education की, बिल्कुल नोटिफिकेशन टाइम पर नहीं आता, आप 9 बजे और 10 बजे तैयार रहिए तो टाइम पे मिल पाएगा, ठीक। अगर मैं बात करूं Inclusive Education की तो हमने हर प्रकार के बच्चे को, कैसा हो सकता है हर प्रकार का बच्चा, गिफ्टेड हो सकता है, ठीक है, कोई आपका बैकवर्ड चाइल्ड हो सकता है। बैकवर्ड कौन? जो अपनी एबिलिटी से कम सीख पाए, जितना उसको एज के अनुसार सीखना चाहिए उससे भी कम सीख पा रहा हो, ठीक, पीछे रह, पिछड़ने वाला बच्चा एक तरह से, ठीक है। सिंगल पेरेंट चाइल्ड हो सकता है। सिंगल पेरेंट चाइल्ड मतलब जिसका एक एक ही माँ बाप में से कोई पालन कर रहा हो, ठीक। कोई लर्निंग डिसेबिलिटी हो सकती है, कोई फिजिकल डिसेबिलिटी हो सकती है, विजुअली, ऑडिटरी, किसी भी तरीके की कोई समस्या हो सकती है इस बच्चे को, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर ऑटिज्म से लेके और बहुत सारी परेशानियां होती हैं जिनको हम अभी आगे समझेंगे। एक नॉर्मल बच्चा हो सकता है, एक नॉर्मल चाइल्ड एवरेज जिसको हम कहते हैं 90 से 110 के बीच में जिसका आईक्यू होता है, ठीक। अगर मैं बात करूं एडीएचडी से लेके अगर पीटीएसडी वाले बच्चे हो सकते हैं, जो पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर जिनको हो जाता है वो हो सकते हैं, ठीक। इन सबको भी एक एक करके समझेंगे। मतलब किसी भी आधार पर आपने वंचित नहीं छोड़ा, हर बच्चे के लिए एक्टिविटीज को प्लान किया और अपने अपनी इंस्ट्रक्शन में चेंज लाए आप, ना कि बच्चे में, ठीक है। सिंपल बात, आगे बढ़ेंगे। यहां पर सिस्टम में चेंज आएगा, change the system not the child, ठीक है। चाइल्ड में नहीं, चाइल्ड के अनुसार सिस्टम में चेंज है, ठीक है। ये छोटी सी बात है जिसको आप ध्यान में रखेंगे। बिल्कुल पीटीएसडी अभी डिस्कस करेंगे। Post traumatic post traumatic stress disorder करके होता है पीटीएसडी। मतलब किसी एक पर्टिकुलर कोई ट्रॉमा लगा आपको, कोई घटना हुई जीवन में, उसके बाद आप स्ट्रेस में चले गए या एक अलग ही मतलब प्रॉब्लम से आप गुजर रहे हैं फिर उसके बाद, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे, एक एक करके समझेंगे। देखो जो गिफ्टेड है उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए आप एनरिच्ड करिकुलम का इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज दे सकते हैं, ठीक। एनरिच्ड करिकुलम क्या, बच्चे के अनुसार कुछ एक्स्ट्रा आपने इन्वॉल्व किया हुआ है अपनी एक्टिविटीज में, अपने काम में, है ना। ऐसा नहीं है कि आप इनको सिर्फ इस काम के लिए छोड़ दें, जो गिफ्टेड है वो कमजोर बच्चों को पढ़ाएगा, नहीं, आपको सेग्रीगेट करना ही नहीं है। इवन आपको बच्चों को, देखिए एक चीज छोटी सी सिंपल सी चीज, ये समझने वाला चैप्टर ज्यादा है रटने या लिखने से। आ, एक छोटी सी चीज हमें समझनी है। मान लीजिए मैं किसी एक जाति समुदाय से बिलोंग करती हूँ या आप किसी से करते हैं, या आपका खाने का कुछ एक अलग टेस्ट है, मान लीजिए आप वेजिटेरियन हैं, कोई और नॉन वेजिटेरियन है, एक छोटा सा एग्जाम्पल है, इसमें बहुत ज्यादा तर्क लगाने की जरूरत नहीं है, एनवायरमेंट ये वो, ठीक। तो यहाँ पे एक छोटी सिंपल बात है कि मेरे जो अपने बिलीफ हैं, मतलब एज अ टीचर, ठीक, जो मेरे अपने बिलीफ हैं वो मेरे अपने बिलीफ हैं, ठीक है, वो मेरे मैं, मैंने मैंने कुछ अपनी चीजें बनाई हुई हैं जो मेरे विश्वास के लिए, जिनको मैं फॉलो करती हूँ या जिस तरह से भी फॉलो करती हूँ। बट इसका मतलब ये नहीं है कि अगर मुझे क्लास में कोई बच्चा मेरे कल्चर से अलग दिखे, मेरी जाति से अलग दिखे, या मेरे जो मैं खाती हूँ उसके अलावा कुछ और दिखे, तो मैं कहूँ यार बेकार है, तुम तो ये हो, तुम तो वो हो, या तुम्हारा तो कल्चर खराब है, है ना, या तुम तो चल नहीं पाते हो तो तुम तो आ, क्या कहें डिसेबल्ड हो। दिव्यांग शब्द का हम यूज करते हैं, ना कि विकलांग, ठीक। तो बच्चा वो भी एबल है, वो भी सीख सकता है, बस आप अपनी इंस्ट्रक्शन में परिवर्तन लाइए, ठीक है, आप अपने मेथड में परिवर्तन लाइए, टीचर को रिस्पॉन्सिबल होने की जरूरत है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक बात हुई। एनरिच्ड करिकुलम भाई बच्चे के लिए जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज, जो जिस भी चीज की जरूरत है गिफ्टेड बच्चे के लिए, क्योंकि इनका जो अलर्टनेस है वो ज्यादा होगी, ये सेंसिटिव भी ज्यादा होंगे, कई बार इनको प्रॉब्लम हो जाती है, ये भी पीछे लैक कर सकते हैं पढ़ाई में। क्यों? क्योंकि हाइटेंड सेंसिटिविटी होती है इनके अंदर। अब ये क्या है इसको हम समझेंगे अभी, मतलब अत्यधिक संवेदनशीलता कह सकते हैं एनवायरनमेंट के प्रति, ये ज्यादा ही एक तरह से जागरूक कह सकते हैं या बहुत ज्यादा संवेदनशील होते हैं। इनको अलर्टनेस इतनी ज्यादा है, आसपास जो भी चल रहा है उसकी वजह से हो सकता है बहुत ज्यादा स्ट्रेस में आ जाए या एक एक एंग्जाइटी पैदा हो जाए जिसकी वजह से अच्छे से परफॉर्म ना कर पाए, ठीक। तो ये भी पीछे लैक कर सकते हैं, पिछड़ सकते हैं यदि टीचर बेहतर ना मिले। टीचर्स का हमारी जिंदगी में बहुत भयंकर रोल है जिसको हम समझते नहीं, हमें लगता है कोई भी जिससे कुछ ना हुआ चलो टीचर बनते हैं, ठीक है, वो वाली सिचुएशन नहीं है। तो हाइटेंड सेंसिटिविटी मतलब इनकी सेंसिटिविटी ज्यादा होने की वजह से ये भी लैक कर सकते हैं, इनको भी प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो ये एक बात हुई। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल सीडीपी इन हिंदी जरूर आएगी, जल्दी आएगी, अभी उस पर काम चल रहा है, एक्चुअली ट्रांसलेशन पर काम चल रहा है उसके, उस पर थोड़ा सा काम चलेगा, ठीक। तो चाहे गिफ्टेड बच्चा हो या फिर अगर मैं बात करूं क्रिएटिव बच्चों की बात करूं तो क्रिएटिविटी की अगर मैं बात करूं, थोड़ा थोड़ा सबको जान के चलेंगे जितना इंपॉर्टेंट है या जितना जरूरी है एक ब्लेंड में, क्योंकि एक वीडियो हम पूरा कॉम्प्रिहेंसिव पहले भी कर सक कर चुके हैं इंक्लूसिव पर, तो ये जो है ब्लेंड है, ये कम समय में ज्यादा कहानी है ये वाला Inclusive Education, ठीक है। अदरवाइज आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं। क्रिएटिविटी यानी सृजनात्मकता। सृजनात्मकता क्या है भाई? कुछ नया क्रिएट करने की क्षमता आप में, ठीक है। अब जरूरी नहीं है दुनिया से अलग आपने कुछ क्रिएट कर दिया, बट हाँ एक पुरानी चीज को भी आप नए तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर क्रिएटिविटी का मतलब है कि कुछ नया क्रिएट करना। जैसे मैंने बहुत बार एग्जांपल दिया है कि एक फिजिट स्पिनर होता है, आजकल लोग घुमाते हैं, बच्चों को देखा होगा अपने हाथ में लेते हुए, तो वो एक नया कुछ किसी ने इन्वेंट किया, बड़ा मजा आया, मार्केट में बहुत ज्यादा चला। प्लास्टिक का था पहले, फिर उसमें किसी ने क्रिएटिविटी लगाई, अच्छा इसमें लाइट्स भी लगा सकते हैं, अच्छा इसको सुपरमैन की शेप का भी बना सकते हैं, तो जो चीज थी उसको कुछ नया रूप दे दिया, ठीक है। अब ये ड्राइंग पेंटिंग आर्ट ही नहीं है, बहुत सारे क्रिएटिव फील्ड्स हो सकते हैं, ठीक है, थिएटर से लेके और बहुत दुनिया भर के। तो क्रिएटिविटी किससे जुड़ी हुई है, एक तो ये ध्यान में रखेंगे हम, बहुत बार आता है डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी अपसारी सोच, यानी दिशाओं में सोचने से, ठीक। अगर मैं बात करूं, एक टर्म है आपका जो बहुत बार पूछा जाता है, ब्रेनस्टॉर्मिंग, जो क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ है। ब्रेनस्टॉर्मिंग यानी बुद्धिशीलता, जिसको दिया था एफ ऑसबॉर्न ने, इनकी बुक थी एक क्रिएटिविटी के नाम से या कुछ इस तरह की, एफ ऑसबॉर्न।
ठीक, अब इनके अनुसार ब्रेनस्टॉर्मिंग इन्होंने दिया, क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ है। ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या है? जब आप बच्चों को ग्रुप्स में बिठा करके आइडियाज सोचने के लिए कहते हैं नए नए, ठीक है, तो वो है आपका ब्रेनस्टॉर्मिंग या बुद्धिशीलता। एफ ऑसबॉर्न ने इस पे काम किया। अगर मैं बात करूं तो एक और शब्द है लेटरल थिंकिंग, जो क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ है। लेटरल थिंकिंग, ये वाला सेशन पहले आप देखते जाइएगा, नोट्स किसी को बनाने हो बाद में बनाना, क्योंकि आज टर्म्स पे हम ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। लेटरल थिंकिंग या पार्श्व सोच कह देते हैं इसको, ठीक है। ये एडवर्ड डी बोनो ने दिया था, एडवर्ड डी बोनो। इन्होंने बेसिकली इसके बारे में बात की थी कि लेटरल थिंकिंग क्या है, एक दिशा में ही नहीं, एक लीनियर थॉट नहीं है ये, ये मल्टीपल तरीके हो सकते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के, टेढ़ा मेढ़ा इधर उधर से निकाल करके, ठीक है। तो ये सिर्फ लीनियर थिंकिंग नहीं है, सिर्फ एक लाइन में नहीं है, आप अलग अलग तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक। तो ये भी जुड़ी हुई है आपकी क्रिएटिविटी से। अच्छा, जो बच्चा क्रिएटिव है उसका आईक्यू 140 प्लस ही हो, यानी गिफ्टेडनेस के बराबर आईक्यू में हो वो तो जरूरी नहीं है, लेकिन हर गिफ्टेड बच्चा क्या होगा, कहीं ना कहीं क्रिएटिव होगा, किसी एक फील्ड में किसी भी चीज से जुड़ा हुआ हो सकता है। क्योंकि अगर हम बात करें क्रिएटिविटी की या जीनियस होने की, तो सचिन तेंदुलकर तो ऐसा नहीं है कि वो बहुत कुछ पीएचडी थे, बट क्या है, क्रिएटिव हैं, जीनियस हैं अपने आप में, ठीक। तो जरूरी नहीं है कि आईक्यू 140 ही हो इनके लिए, ये एक बात हुई। <clears throat> बिल्कुल। अब कुछ कुछ चीजों पे आ जाते हैं जो और कुछ जुड़े हुए टर्म्स हैं, कुछ Learning Disabilities को समझ लेते हैं। हम्म, किसी ने पूछा स्किज़ोफ्रेनिया क्या होता है, अभी समझेंगे। ये एक तरह का मेंटल स्प्लिटनेस हो जाती है, एक तरह की पर्सनैलिटी डिसऑर्डर या पर्सनैलिटी स्प्लिट नहीं होती है, बट हाँ मेंटली डिस्टर्ब थोड़ा सा व्यक्ति हो सकता है, मेंटल माइंडसेट में स्प्लिटनेस आ सकती है, ठीक है। स्किज़ोफ्रेनिया नहीं पूछा जाता हमसे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कुछ Learning Disabilities को जान लेते हैं जो सबसे ज्यादा आती हैं, ठीक है। और फिर एक्ट की बात करेंगे, आरपीडब्ल्यूडी एक्ट की। Learning Disabilities यानी अधिगम अक्षमताएं, जो कॉमन है अधिगम अक्षमताएं। फर्स्ट है डिसलेक्सिया, आपने बहुत बार सुना होगा, तारे जमीन पर देखी होगी, सबको याद ही रहता है, आप में से कई लोग लिखना भी शुरू कर दिया होगा। Dysgraphia, dyscalculia and fourth one dysphasia या अफेजिया कह देते हैं, ठीक है।
ये कुछ डिसेबिलिटीज हुई, इसके अलावा और भी आप लिख सकते हैं, डिस्मॉर्फिया से लेके और भी कई तरह की हो जाती हैं, डिस्प्रैक्सिया हो सकता है या अप्रेक्सिया भी कह देते हैं जिसको, ठीक है बात। अब अगर मैं बात करूं, वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, आधे लोग भी लाइक नहीं करते हैं, आराम से बैठ के देखते हो यार, लाइक भी कर दिया करो, अच्छा लगता है, है ना, तो रीइंफोर्समेंट मिलता है, ठीक है। <clears throat> देखो यहाँ आते हैं अब Learning Disabilities या इनको डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स भी कह देते हैं, सभी को नहीं बट हाँ जितने लिखे हैं ये तो काउंट हो ही जाते हैं, ठीक है। डेवलपमेंटल डिसऑर्डर बेसिकली जो कम उम्र तक आपके डेवलपमेंट के समय तक बाहर आ जाएं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर, हाँ जी पता चल गया है, डी प्लस बी डेट आ गई, पढ़ लो, ठीक है, ये आएगा, काम का टॉपिक है, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहां ये ना आता हो, ठीक है। डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया क्या है, इसको हिंदी में भी डिसलेक्सिया कहते हैं, पठन संबंधी विकार कहते हैं इसे, लिखने से संबंधित, लिखने से नहीं पढ़ने से संबंधित। एक एक करके चलते हैं, ये कुछ चार पांच हमने देखे, बिल्कुल एक एक करके चलते हैं क्योंकि कई लोग पहली बार जुड़े होंगे, उनको होगी दिक्कत फिर ज्यादा अगर ओवरव्यू में रह जाएंगे तो। हाँ <laughs> लाइक पे पैसा नहीं लगता, खैर कोई बात नहीं। आज मेंटल हेल्थ डे है और आप सभी से ऐसा मैं मतलब सोशल मीडिया सबसे पॉइजनस या खतरनाक चीज़ है, हालांकि इसके बहुत सारे फायदे भी हैं, बट आप सभी से अनुरोध है कि खुश रहिए जीवन में, जैसे आप हैं वो सबसे बेस्ट है, है ना। किसी भी इनसिक्योरिटी या जजमेंट के काबू में आके खुद को स्ट्रेस, डिप्रेशन, इन सब चीज़ों से थोड़ा सा दूर रखिए, है ना। कुछ भी फाइनल नहीं होता ज़िंदगी में, ऐसा मेरी सलाह है आपको mental world mental health day पर। हम बात कर रहे थे डिसलेक्सिया की। डिसलेक्सिया हिंदी में भी डिसलेक्सिया ही कहते हैं इसको, पठन संबंधी विकार कह देते हैं। बच्चा सौ को वॉज पढ़ता है, गॉड को डॉग पढ़ता है, इस तरह के क्वेश्चन आपने बहुत बार देखे होंगे, ये वर्ड सुने होंगे, है ना। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो नाइन को सिक्स लिख देते हैं बहुत सारे बच्चे, ठीक। या अगर मैं बात करूं, इसमें बहुत तरह की परेशानियां हो सकती हैं बच्चे को पहचान करने में, तो ये रीडिंग से रिलेटेड है। क्या है ये? रीडिंग डिसऑर्डर है, रीडिंग डिसऑर्डर, पठन संबंधी विकार, ठीक है, पठन संबंधी विकार है। क्लियर है बात। अब अगर मैं बात करूं यहां पर, सौ को वॉज पढ़ रहा है बच्चा, गॉड को डॉग पढ़ रहा है, नौ को छह पढ़ रहा है या छह को नौ पढ़ रहा है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक। ये बेसिकली किस वजह से हो रहा है कि वो इस तरह से पढ़ पा रहा है? ऐसा नहीं है कि वो ये जो लर्निंग डिसेबिलिटी है कि उसका मेंटल एबिलिटी कम है या मेंटली रिटार्डेड है या वो अच्छा नहीं कर सकता या गिफ्टेड बच्चे को भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है बेसिकली डिसलेक्सिया मतलब उसके ब्रेन में न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट जो हुआ है ना, उसका ब्रेन से संबंधित, उसके किसी एक पार्ट में वायरिंग इस तरह की हुई है कि उसका जो दिमाग है वो ए को उल्टा लेता है।
आपका ए ये है, वो ए ऐसे देखता है, ठीक, या आप बेसिकली उसकी जो वायरिंग है जिस तरह से वो परसीव कर रहा है, आपने वर्ड ये देखा बुक में लिखा हुआ, उसको उल्टे नजर आ रहे हैं, ठीक है, क्यों आ रहे हैं? क्योंकि उसका ब्रेन अलग तरह से वायर्ड है या वो अलग तरह से इमेज बनाता है अपने दिमाग में, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्या है, वेरिएबल होती है ये आपकी लर्निंग डिसेबिलिटीज, वेरिएबल यानी कि कम ज्यादा होती रहती हैं, खत्म हो जाए ये बड़ा मुश्किल है, ठीक। वेरिएबल स्टेट है, ये भी पूछा हुआ है क्वेश्चंस में आपके। वेरिएबल यानी कि वेरी करती रहती है, फिक्स्ड नहीं है कि इतनी है तो इतनी ही रहेगी, ठीक। आ, तारे जमीन पर की अगर मैं बात करूं, वो जो ईशान बच्चा था उसको देखा हमने कैसे उसको वर्ड उड़ते हुए आते थे, ये सारी चीजें, तो ये पठन संबंधी विकार है। अच्छा, एक और चीज यहाँ पे क्वेश्चन में घुमा के पूछ लेता है कि भाई आपको डिसग्राफिया नहीं देगा, आपको सिर्फ डिसलेक्सिया दे दिया और पूछ लिया पठन और लेखन संबंधी, तो फिर आपका डिसलेक्सिया ही आएगा, क्योंकि जो बच्चा पढ़ गलत रहा है क्या वो सही लिखेगा? नहीं लिखेगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपसे क्वेश्चन किस तरह से पूछे, ठीक। तो ये एक बात हुई, बिल्कुल। आगे बढ़ेंगे, डिसलेक्सिया की बात की हमने, तो ऐसा नहीं है कि बच्चे सीख नहीं सकते, आप इनके लिए अलग अलग तरीके अपना सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है, मतलब आप ये नहीं कह सकते कि ये तो सीखने के लायक ही नहीं है या ये मेंटली रिटार्डेड है, है ना, ऐसा नहीं है। इनके अंदर भी दिमाग बराबर है, कोई दिमाग की कमी नहीं है, दिमाग की कमी की वजह से नहीं है, बस उसका ब्रेन का एक पार्ट जो है वो उस तरह से अडेप्ट करता है वर्ड्स को या जो लैंग्वेज है उसको उस तरह से परसीव करता है, ठीक है, वो वायरिंग डिफरेंट है उसकी न्यूरोलॉजिकल। क्लियर है बात? बिल्कुल नकुल शर्मा, सबका अपना तरीका होता है। <laughs> टॉप व्यूज कहते हैं पैसे मिलते हैं आपको, इसलिए हम लाइक नहीं करते। अरे यार कोई बात नहीं, फ्री का ज्ञान आप सभी के लिए है, लाइक से पैसे नहीं मिलते वैसे, <laughs> खैर छोड़ो, यूट्यूब लाइक डिसलाइक को बराबर ही काउंट करता है बहुत 90% केसेस में। अगर मैं बात करूं <clears throat> लाइक से खुशी मिलती है। नेक्स्ट पर आते हैं डिसग्राफिया पर। दूसरों को पैसे कमाने से बड़ी दिक्कत है, कोई मेहनत करके कमाए जब भी तुम्हें दिक्कत है, है? डिसग्राफिया, ये खैर कुछ लोग होते हैं नेगेटिव, ज्यादातर तो सब <clears throat> समझदारी लोग हैं। डिसग्राफिया, डिसग्राफिया को डिसग्राफिया ही कहेंगे। हिंदी देख के कई लोगों को हिंदी वाला फील आ जाता है, भले ही राइटिंग बहुत बेकार आती हो, ठीक है। अब डिसग्राफिया क्या है? डिसग्राफिया ग्राफ से आप याद रख सकते हैं। ग्राफ मतलब आप ग्राफ हाथ से बनाते हैं या ग्राफ पर आप पेन चलाते हैं, अगर ग्राफ होता भी है तो, मतलब लिखने से संबंधित याद रख लेना। ग्राफ मतलब लिखने से संबंधित, यहां पे आप इस तरह याद रख सकते हो, कई लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है इसमें, ठीक है बात, बिल्कुल बहुत बढ़िया। जितने भी लोग लिख रहे हैं, देखिए डिसग्राफिया क्या है, राइटिंग से रिलेटेड एक डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है, ठीक, राइटिंग रिलेटेड। यहां पे बच्चे को लिखने में समस्या होगी, ठीक, उसको लिखने में समस्या होगी, मतलब लिखना तो उसके लिए प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। तो ये भी एक चीज है, वहां पे तो सिर्फ पढ़ने से संबंधित था, अब ये लिखने से संबंधित है, ठीक, बिल्कुल लेखन विकार है एक, सही बात है। टॉप व्यूज भी दुखी हैं, खैर कोई बात नहीं। राइटिंग डिसऑर्डर है, लेखन संबंधी विकार है भाई, हो सकता है ये बच्चा इसे ऐसे समझ ले, है ना, लिख दे, लिखने में संबंधित समस्या होगी यहाँ पर, पढ़ने से तो जो है है ही, ये लेखन संबंधी है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट डिसऑर्डर पर, फटाफट से चलेंगे। अगर आ जाए ना कि बच्चा इसको ये लिखता है, तब आप फिर डिसग्राफिया लगाएंगे। थर्ड पर चलेंगे। बहुत बढ़िया, आज DSSSB का नोटिफिकेशन की बात है, अब मेरा रेगुलर होने की वजह से आप लोग काफी संख्या में हैं आज। हाँ ये सेशन चल रहे हैं DSSSB PRT पार्ट बी में बिल्कुल काम आएंगे। थर्ड है डिस्कैलकुलिया। देखो डिस का मतलब ही होता है डिसफंक्शनल, जो फंक्शन ठीक से ना करे वही डिस जब हम लगा देते हैं प्रीफिक्स तो यही यूज होता है, ठीक है। एक मिनट रुको, हम तो आपको खुश देखना चाहते हैं आप, क्योंकि आप कुछ अच्छा कर रहे हैं। धन्यवाद आकांक्षा। डिस्कैलकुलिया, ठीक है, डिस्कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन। कैलकुलिया आप जानते ही हैं, आजकल वो ज्योग्राफिया गा दिया है उन्होंने, क्या नाम है इनका, <clears throat> ऋतिक रोशन ने, तो इस तरह से कैलकुलिया याद रख लीजिएगा, कैलकुलेशन से संबंधित यानी गणन संबंधी विकार, ठीक है। ये क्या है, गणना संबंधी या गणन विकार कह सकते हैं इसको, ठीक है। समस्या है किस प्रकार की, कैलकुलेशन करने में समस्या होगी ऐसे व्यक्ति को, क्लियर है बात। कैलकुलेशन रिलेटेड इश्यूज होंगे, ठीक। हो सकता है भाई प्लस की जगह माइनस कर दे, या माइनस नहीं करेगा, खैर प्लस की जगह पे कहीं मल्टीप्लिकेशन करना था, निशान में दिक्कत हो सकती है, वो तो खैर डिसलेक्सिया में हो जाएगा, बट यहाँ कैलकुलेशन गड़बड़ हो सकती है बच्चे की, ठीक है, वो कैलकुलेट ठीक से ना कर पाए, मैथ्स रिलेटेड है ये, बिल्कुल आपको सीधा क्वेश्चन दिखेगा और सीधा आपको आंसर करना है, ठीक है। हम्म बिल्कुल। इसमें जब कुछ क्वेश्चंस करेंगे हम कल या जब भी करेंगे तो आपको अच्छे से डिफरेंशिएट हो जाएगा कि भाई क्वेश्चन पूछता कैसे, हालांकि मैंने आपको एग्जांपल्स दिए हैं, ठीक है। तो कैलकुलेशन में बच्चों को समस्या हो जब, तो वो डिस्कैलकुलिया है, बिल्कुल। एक सेकेंड, एक सेकेंड।
हाँ, इमोशनल इंटेलिजेंस शायद ना हो बुक में, उसको सेकंड वर्जन आने की जरूरत है, अभी समय नहीं है। नेक्स्ट पर बढ़ जाते हैं, डिस्प्रैक्सिया। समझ लो पहले डिस्प्रैक्सिया। डिस्प्रैक्सिया क्या है? अप्रेक्सिया कहा कहा जाता है इसको। ये मोटर स्पीच डिसऑर्डर है या motor related motor speech disorder, यानी यहां पे बोलने में समस्या है, लेकिन किस वजह से? क्योंकि जो मोटर स्किल्स होती है ना आपकी, जिनकी वजह से एडवांसमेंट आती है, आप फिजिकली थोड़ा सा जो भी काम करते हैं, गत्यात्मक जो कौशल होते हैं, वहां पे प्रॉब्लम है। तो हो सकता है जो आपका ये वॉइस बॉक्स है या आपको फिजिकली जो प्रॉब्लम हो सकती है मोटर एबिलिटीज में, उसकी वजह से बोलने में दिक्कत है, तो ये डिस्प्रैक्सिया कहलाएगा। ठीक है, डिस्प्रैक्सिया की वजह से हो सकता है आपको लिखने में भी समस्या हो जाए, लेकिन ये जनरली पूछा नहीं जाता क्योंकि मोटर कोऑर्डिनेशन, ऐसे बच्चे के साथ प्रॉब्लम क्या होगी, बटन लगाना, शू लेसेस बांधना, टाई प्रॉपर बांधना, इन सब चीजों में दिक्कत हो सकती है क्योंकि उसको मोटर स्किल्स में दिक्कत है। तो ये बोलने में भी हो सकती है और ये चीजों को, एक्टिविटीज को करने में भी हो सकती है। तो ये मसल कोऑर्डिनेशन से प्रॉब्लम है अगर मैं एग्जैक्ट बात करूं तो। ठीक है, ये एक बात हुई। धन्यवाद अभिषेक। आगे बढ़ जाएंगे, फटाफट से करेंगे। बिल्कुल, हमने बात की डिसलेक्सिया की, जो कि पढ़ने से संबंधित, डिस्ग्राफिया लिखने से संबंधित, डिस्कैलकुलिया कैलकुलेशन से संबंधित, डिस्प्रैक्सिया मोटर स्किल्स से संबंधित। ठीक है, ये एक बात हुई। बहुत बढ़िया, जितने भी लोग अभी आए हैं। अब हमने कुछ बात की इन सब चीजों की, कुछ और अदर डिसेबिलिटीज की बात कर लेते हैं या डिसऑर्डर्स की। एडीएचडी आपने नाम सुना होगा, Asperger's syndrome, autism spectrum disorder, ये सारी चीजें आपने सुनी होंगी। एडीएचडी मतलब अटेंशन डेफिसिट, मैं इसको टुकड़ों में तोड़ के लिख रही हूं ताकि याद रह सके, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म है। A for attention, D for deficit, H for hyper activity, D for disorder. ठीक, तो ये attention deficit hyper activity disorder जो है, इसको आप नाम से जान सकते हैं। भाई अटेंशन में कमी है, बच्चा अवधान से हम कहते हैं ना, एक जगह पर ध्यान लगा करके नहीं रख पा रहा। ठीक है, डेफिसिट मतलब कमी है, अवधान में कमी, हाइपर एक्टिविटी मतलब एक्टिविटी से भी ज्यादा, हाइपर एक्टिव है, सुपर एक्टिव से भी ज्यादा है वो। अगर बच्चा पांच छह साल का है, पांच छह साल तक तो बच्चा हाइपर एक्टिव ही होगा, बहुत ज्यादा एक्टिव होता है, लेकिन उसके बाद भी अगर ये समस्या चली जा रही है दस बारह साल तक भी, पंद्रह साल तक भी, तब ये प्रॉब्लमेटिक है। एक जगह पर बच्चा रुक के बैठ नहीं पाएगा, डिसऑर्डर बन जाएगा फिर ये। ठीक है, अगर मैं बात करूं बहुत बढ़िया मन्नत राना। अगर मैं बात करूं यहां पर, उन सभी का धन्यवाद जो लोग लाइक करते हैं, खुशी मिलती है। एडीएचडी या अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी, भाई बच्चा एक जगह पे अटेंटिव होकर के बैठ नहीं पाता, कूदता फिरता है पूरी क्लास में, मतलब एग्जांपल दे रही हूँ। इंपल्सिव बिहेवियर होता है इसमें, कंट्रोल नहीं रहता, एक जगह पर बहुत ज्यादा कंट्रोल्ड वे में नहीं बैठ पाएगा, एक्टिविटी हद से ज्यादा है तो वो समझ कैसे पाएगा, उसको सीखने में समस्या आएगी फिर। तो उसके इंटरेस्ट से रिलेटेड आप चीजें उसको दिखा सकते हैं या धीरे धीरे करके उसका अटेंशन स्पैन बढ़वा सकते हैं कुछ एक्टिविटीज के थ्रू, है ना। तो ये एक बात हुई attention deficit hyper activity disorder की। ये चीजें ऐसी नहीं है जिनको आप ठीक कर दें दवाई दे करके, ठीक है। तो इनको आप कंट्रोल कर सकते हैं अलग अलग थेरेपीज और चीजों के द्वारा या अलग अलग मेथड्स अपना करके, बट बिल्कुल ठीक हो जाए ऐसा कहीं लिखा नहीं है, ठीक है। बिल्कुल गैप नहीं मिलेगा, डेली चलेंगे सेशन, आप लोग तैयार रहिए बस। आगे बढ़ते हैं। अब एक ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है जिसमें बहुत सारे डिसऑर्डर आते हैं, ठीक है, डिस्कस करेंगे अभी ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। अब ये ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर क्या बवाल है, ठीक है। ये 2013 में ऑटिज्म को जोड़ दिया गया, स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर लगा दिया इसके अंदर। अफेजिया होता है बोलने से संबंधित, शायद हमने मिस कर दिया, पहले उसी को डिस्कस कर लेते हैं, इस पे आएंगे बाद में, बस छोटी सी बात है। अफेजिया या डिस्फेजिया, ठीक है। अप्रेक्सिया आपकी मोटर स्किल्स में प्रॉब्लम है, और अगर मोटर स्किल्स की प्रॉब्लम की वजह से बच्चा ना बोल पाए तो आप एप्रेक्सिया लगा सकते हैं, बट सिर्फ लिखा हो कि बोलने की समस्या है तो अफेजिया या डिस्फेजिया होगा। फेज समझते हैं ना, पीएच जहां जाता है, फोन आप समझते हैं साउंड से रिलेटेड, ठीक है। तो ये बोलने से संबंधित है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इन दोनों में यही डिफरेंस है। अभी लास्ट टाइम एक क्वेश्चन आया था, उसमें डिस्प्रैक्सिया दिया हुआ था या अप्रेक्सिया दिया हुआ था और उसमें मोटर बोलने से संबंधित प्रॉब्लम थी। क्यों? क्योंकि डिस्फेजिया नहीं था वहां ऑप्शन में, और दूसरा बच्चे को मोटर स्किल्स की वजह से स्पीच डिसऑर्डर था, मतलब मसल्स कोऑर्डिनेट नहीं कर पा रही इसलिए नहीं बोल पा रहा, तो वो जो है वो फिर अप्रेक्सिया होगा। लेकिन सिर्फ बोलने की समस्या है तो अफेजिया या डिस्फेजिया कहलाएगा। तो ये छोटा सा डिफरेंस है, अच्छा हुआ आप लोगों ने यहाँ पे याद दिला दिया। बहन का जवाब नहीं, धन्यवाद जी, आप लोगों का भी कहाँ <laughs> जवाब है। Autism spectrum disorder, autism spectrum disorder क्या है? इसमें मल्टीपल डिसेबिलिटीज हैं, कोई एक नहीं है। यहाँ पे एक छाता है, अम्ब्रेला टर्म जिसको कहते हैं ना हम, जिसके अंदर बहुत सारी अलग अलग डिसेबिलिटीज आ जाती हैं, बट आपको नाम जो है वो इसी का याद रखना है। इसके अंदर एस्पर्जर्स सिंड्रोम आ जाता है, एस्पर्जर्स सिंड्रोम, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, ऑब्वियसली इसके अंडर आएगा, क्योंकि देखिए जो ऑटिज्म वाला बंदा है उसके साथ प्रॉब्लम क्या क्या हो सकती है पहले ये समझ लेते हैं। कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम हो सकती है, यानी संवाद या संप्रेषण जिसको कहते हैं। सोशल एक्टिविटीज में प्रॉब्लम हो सकती है, सोशलाइजेशन में, सोशल एक्टिविटीज में प्रॉब्लम हो सकती है।
ठीक। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो और भी कई चीजों में प्रॉब्लम हो सकती है। कम्युनिकेशन की बात की, सोशल एक्टिविटीज की हमने बात की, कोऑर्डिनेशन जो है बार बार रिपीटेटिव एक्शन कर सकता है ये, ठीक है। रिपीट मोड पे एक बात को पचास बार भी कह सकता है, रिपीटेटिव एक्शंस, ठीक। तो इस तरह की प्रॉब्लम इसके साथ होती है जो ऑटिज्म वाला बच्चा है, ठीक। अब इनके लिए बहुत सारे तरीके आप यूज करते हैं, या हो सकता है कि इनको रूटीन में जैसे चेंज आने पे या जो स्पेस है जहां ये रहते हैं उसमें बहुत ज्यादा चेंज आने पे ये परेशान हो जाते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं Shahrukh Khan, my name is Khan and I am not a terrorist करके एक मूवी आई थी, तो उसमें जो शाहरुख खान है वो बार बार आपने देखा होगा एकदम इंपल्सिवली बहुत ज्यादा रिपीट करता है चीजों को, ठीक। तो ऑटिस्टिक है, तो ये एक बात हुई, इनको कम्युनिकेशन मतलब बोलने में बार बार रिपीट कर सकते हैं एक्शंस को, सोशल एक्टिविटी बहुत ज्यादा सोशली घुलेंगे मिलेंगे नहीं, ठीक है। तो ये एक बात हुई, धन्यवाद सौम्या दुबे। तो ऑटिज्म में एस्पर्जर्स में क्या होता है, एस्पर्जर्स में यहाँ पे इनको लैंग्वेज से प्रॉब्लम्स भी हैं, लैंग्वेज रिलेटेड बस, बट एस्पर्जर्स में क्या है, ये सोशली बहुत ज्यादा घुलेंगे मिलेंगे नहीं, लैंग्वेज से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जरूरी नहीं है, ठीक है। तो हालांकि अपने आप में इसके अंदर आ जाती है बहुत सारी चीजें हैं, उनको ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, इतना याद रखेंगे चलेगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो कुछ कुछ और भी चीजें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना ही चाहिए। जैसे पीटीएसडी की बात कर रहे थे हम लोग, हाँ ग्रेटा थनबर्ग, बिल्कुल बिल्कुल। सेरेब्रल पाल्सी की बात कर लेते हैं इससे पहले, पीटीएसडी से याद दिला दिया आपने। देखो एडीएचडी को पार्ट नहीं माना जाता है ऑटिस, ऑटिज्म का, ये भी ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। सेरेब्रल पाल्सी क्या है बेसिकली, ये अभी एक मूवी आई थी आई थिंक जीरो, उसमें अनुष्का शर्मा को था। मूवीज का एग्जांपल दे सकते हैं क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग या हम सभी लोग देखते ही हैं बॉलीवुड ना, तो आसान हो जाता है याद रखना। सेरेब्रल पाल्सी उसमें क्या है, ये ब्रेन डैमेज हो जाता है एक तरह से, बचपन के समय या जन्म के समय भी ब्रेन डैमेज हो जाता है यहाँ, या ब्रेन का कोई हिस्सा इस तरह से। तो इस सिचुएशन में क्या है, यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं होगा, कम्युनिकेशन में भी प्रॉब्लम हो सकती है, या जिस भी हिस्से में प्रॉब्लम हुई तो इनको बहुत सारी समस्याएं होती हैं। सेरेब्रल पाल्सी को, सेरेब्रल पाल्सी वाले व्यक्तियों को ब्रेन डैमेज है। अब जरूरी नहीं है कि पूरी तरह से डैमेज है, कुछ एक्टिविटीज में आपने देखा बहुत तरह की चीजें कर सकते हैं। स्टीफन हॉकिंग और मतलब इतनी सीरियस सीरियस अलग अलग प्रॉब्लम्स थी जिन लोगों को, इसकी बात नहीं कर रही हूँ, इसका एग्जाम्पल नहीं है, तो उन लोगों ने भी ऐसा नहीं है कि काम नहीं किया, ठीक है। तो जरूरी नहीं आपके हाथ पैर चलेंगे तभी आप बहुत अच्छा कर पाएंगे जीवन में, ठीक। तो इस तरह की चीजें हैं। सेरेब्रल पाल्सी में ब्रेन डैमेज होता है और ज्यादातर केसेस में लोग व्हील चेयर बाउंड हो जाते हैं, ठीक है। <laughs> मूवी का टाइम भी मिलता है, मतलब देखो मूवीज तो सभी देख लेते हैं, चाहे टाइम मिले चाहे ना मिले, एक्सेसिबल है ना आसानी से। कुछ लोग नहीं देख पाते होंगे बट पुरानी देखी होंगी। हाँ, हाँ हाँ, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है एक तरह से, डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, ये सब ब्रेन वायरिंग में प्रॉब्लम है। बाकी ऐसा नहीं है कि मेंटली रिटार्डेड हैं ऐसे लोग, मेंटली बराबर का काम कर सकते हैं, बस इनको आपको अलग तरीके से डील करना होगा, ठीक है। एक तो ये बात हुई जी, धन्यवाद। मुझे लग रहा है एक तो बात ज़्यादा ही हुई आज। पीटीएसडी पर आ जाते हैं। पीटीएसडी यानी post traumatic, post traumatic stress disorder, ठीक है। ये क्या है, एक तरह का ट्रॉमा है। अभी बात करेंगे गिफ्टेड चाइल्ड की, कई लोगों को अभी भी कंफ्यूजन है या बाद में आए हैं। बहुत बढ़िया। देखिए पोस्ट का मतलब बाद में है ना, बाद में होता है पोस्ट का मतलब। ट्रॉमेटिक मतलब ट्रॉमा के बाद, किसी एक ऐसी घटना के बाद। स्ट्रेस मतलब स्ट्रेस आ गया, एंजाइटी आ गई, प्रेशर आ गया आपके ऊपर, डिसऑर्डर बन गया। अब ये मतलब रहेगा, अब डिसऑर्डर एक दिन में तो खत्म होता नहीं, ठीक है। अगर मैं बात करूं भाई, जब तक सेशन, जब तक ये टॉपिक कंप्लीट नहीं होगा तब तक चलेगा, शायद दस एक मिनट का और होगा क्योंकि इसके बाद एक और सेशन होना है। Post post traumatic stress disorder क्या है, आपके जीवन में कोई एक्सीडेंट हो गया आपका और किसी की डेथ हो गई या कुछ आपने इस तरह का देख लिया भया भयानक कि आपको उस चीज ने ना बहुत ज्यादा ट्रॉमा दे दिया। अब उसकी वजह से आप उससे उबर नहीं पा रहे हैं, आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड रहने लगे, बहुत कम बोलने लग गए या कुछ भी इस तरह का हो सकता है। तो किसी, ये जन्म से नहीं होता, ये डेवलपमेंट के समय नहीं हो रहा, लेकिन क्या है, ज्यादातर जो चीजें थी एडीएचडी, जो ये आपका ये था ऑटिज्म, या अगर हम बात कर रहे थे डिस्कैलकुलिया, ये सब ये बचपन में दिखने लगते हैं, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ये पर्टिकुलर घटना के बाद आपके अंदर स्ट्रेस आ गया या ट्रॉमा की वजह से आप किसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में चले गए, बहुत ज्यादा बात करना बंद कर दिया, काम करना बंद कर दिया, जो भी है, तो वो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है। क्लियर है बात? आगे बढ़ेंगे, हाँ इंग्लिश का सेशन लेंगे जल्दी ही, ठीक है। ये एक बात हुई। और अगर मैं बात करूं एजुकेशनल इंप्लीकेशंस की तो उस पर आएंगे। किसी ने पूछा था गिफ्टेड कौन होते हैं, हालांकि हमने बहुत बार डिस्कस किया है। देखो गिफ्टेड अगर हम बिल्कुल किताबी भाषा में बात करें तो जिनका आईक्यू 140 प्लस या 130 तो एटलीस्ट होगा ही, उनको हम गिफ्टेड कहते हैं। गिफ्टेड कौन है? इनकी अलर्टनेस नॉर्मल बच्चों से ज्यादा है, ये अलर्ट ज्यादा रहते हैं या अवेयरनेस ज्यादा है इनकी। मेंटल एक्टिविटी जो है वो एवरेज नहीं होती, हाई लेवल की होती है, मतलब आसानी से मुश्किल चीजें समझ पाएंगे, अपनी एज से आगे की चीजों या आगे के लोगों के साथ, बड़े लोगों के साथ दोस्ती हो सकती है। या आ, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मेंटल एक्टिविटीज जो है वो हाई लेवल की, मतलब इनकी एज से भी ऊपर की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको ये सॉल्व कर सकते हैं। जबकि बैकवर्ड चिल्ड्रन कौन है, जो अपनी एज से भी पीछे चल रहे हो, ठीक है, यानी फोर्थ की एज है, फोर्थ क्लास में होने की, बट उनसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे थर्ड के भी, तो वो बैकवर्ड हैं। लेकिन 140 प्लस वाले जो हैं ये जल्दी से सीख लेते हैं चीज़ों को, जल्दी से कर लेते हैं, ये सारी चीज़ें हैं इनके साथ, ठीक। भाषा पे इनकी अच्छी पकड़ हो सकती है मल्टीपल टाइम, मतलब डिपेंड करता है। तो इनके बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक। तो इनके प्रति सेंसिटिव रहने की जरूरत होती है। अगर इनको क्लास में अच्छा एनरिच्ड माहौल ना मिले तो ये बोर्ड फील कर सकते हैं या अपनी एबिलिटीज तक नहीं पहुंच पाएंगे यदि एक अच्छा एजुकेशनल और पेरेंटल सपोर्ट नहीं मिला तो। तो ये खतरनाक भी बन सकते हैं। भाई गिफ्टेड तो आपने देखे होंगे ना, आतंकवादी भी हैं बहुत सारे। तो ये डिपेंड करता है कि इनको डायरेक्शन और इनको सपोर्ट, इनको एजुकेशन, इनको पेरेंटिंग किस तरह की मिली है, ठीक है। धन्यवाद जी जितने भी लोगों को सेशन पसंद आ रहा है। नाम ले लिया आपका सागरिक का। गिफ्टेड जो है वो किसी ना किसी फील्ड में किसी ना किसी एक तरीके से क्रिएटिव होगा, बट हर एक क्रिएटिव बच्चे का जो मेंटल लेवल है वो आईक्यू जो है वो गिफ्टेड के बराबर 140 हो जरूरी नहीं है, ठीक है। तो एक बात हुई, और इनका ये डाइवर्जेंट थिंकर्स होते हैं, ठीक है। आज तो जितने लोग देख रहे हैं उससे ज्यादा लाइक्स, बहुत बढ़िया। तो अब इनकी एजुकेशनल इंप्लीकेशंस देख लेते हैं कुछ। एजुकेशनल इंप्लीकेशंस यानी शिक्षा में आप एज अ टीचर इसको कैसे लागू कर पाएंगे। शैक्षिक अनुप्रयोग कहते हैं जिनको हम, उनको समझेंगे, फिर नेक्स्ट सेशन की ओर बढ़ेंगे। पांच मिनट का और काम है छोटा सा। एजुकेशनल इंप्लीकेशन में आप सेंसिटिव रह सकते हैं एज अ टीचर, यानी आप संवेदनशील रहेंगे बच्चों के प्रति। भाई आपको आपको ना उनको सिंपैथेटिक फील नहीं कराना, हाँ अरे यार तुम तो बहुत बेचारे हो, तुम तो व्हील चेयर पे आते हो, है ना, या तुम तो यहाँ पे मान लो आप दिल्ली में रह रहे हैं और सबकी भाषा एक बड़ी क्लिष्ट सी लैंग्वेज है ना, क्लिष्ट भाषा जिसको आप स्टैंडर्ड मानक भाषा कहते हैं, है ना, सब ऐसे बोल रहे हैं, प्राइवेट स्कूल है, अब किसी एक बच्चे का एडमिशन हो गया, वो वाला कोटा होता है ना ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला, ईडब्ल्यूएस वाला, तो उससे हो गया एडमिशन। मान लो कोई बच्चा है कहीं से बिहार से आया है या कहीं से भी आया है, बिल्कुल बहुत ज्यादा अच्छा उसका पेरेंटल आर्थिक स्थिति, इकोनॉमिक स्टेटस बहुत अच्छा नहीं है, अब वो उन बच्चों के बीच में जा रहा है जहां थोड़े से इकोनॉमिक स्टेटस जिनका ठीक है वो आ रहे हैं बच्चे। अब टीचर को, टीचर उसको सिंपैथाइज नहीं करना है आपको कि हाँ तुम बहुत बेचारे हो, ये हो, भाई उसमें भी सीखने की क्षमता है, या कोई अगर व्हील चेयर पर आ रहा है, किसी को पोलियो है, किसी को कुछ है, उन सब में सीखने की क्षमता है। आपको अपने मेथड में चेंज करना है, बच्चे में नहीं, ठीक है। तो आपको उसकी भाषा पे मजाक नहीं उड़ाने देना है बच्चों को, आपको बच्चों को जो और बच्चे हैं क्लास में उनको भी सेंसिटिव बनाना है कि हम सभी अलग होते हैं और जरूरी नहीं है कि सब एक तरह से ही बोले या किसी की भाषा अच्छी है किसी की खराब है, भाषा भाषा है, ठीक है। तो आप इन सब चीजों के प्रति सेंसिटिव हो सकते हैं, ठीक है। पेरेंट्स से मिलकर के कुछ डिस्कशंस हो सकते हैं, कुछ इस तरह की एक्टिविटीज। मान लीजिए बच्चे खेल रहे हैं तो ऐसा नहीं है जो व्हील चेयर वाला बच्चा है उसको आपने अलग बिठा दिया, बेटा तुम तो खेल नहीं सकते, तुम रहने दो, ये तो इन बच्चों का काम है जो दौड़ लगा सकते हैं। आप उनको भी इंक्लूड करेंगे। इंक्लूजन का मतलब ही ये है, जैसे मतलब ये थोड़ा सा ना फील करने वाली चीज ज्यादा है कि आप मान लीजिए लोगों को बच्चा होता है, मतलब उनका खुद का बच्चा, ठीक है, तो वो वो इंक्लूजन अपने आप आएगा फिर, ठीक है, उनके लिए वो अलग नहीं है फिर उनसे, ठीक है, उसका अच्छा बुरा सूसू बॉडी सब अच्छा लगता है, ठीक। तो उसी तरह से अगर आप में इंक्लूड करने की क्षमता है तो आपको सारे बच्चे अच्छे लगेंगे फिर, मतलब बच्चे मीन्स जो आपकी ड्यूटी है वो किसी एक चार बच्चे फेवरेट नहीं है आपके फिर, ठीक है।
तो वो आप कहीं स्पेशली आप बाहर तो एक मिनट शो नहीं होने देंगे कि आप भेदभाव कर रहे हैं किसी भी बेसिस पर, ठीक है। आपके अपने बिलीफ क्या है वो एक डिफरेंट चीज है, बट आप उस आधार पर अपने बच्चों के साथ जिनको आप जो, जो ड्यूटी जिसके आपको पैसे मिल रहे हैं, जिसका आप खा रहे हैं एक तरह से, उसके साथ बुरा नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो सबको सीखने का मौका मिलेगा, आप यहाँ पे डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे या लेबलिंग नहीं करेंगे, नाम नहीं देंगे भाई अच्छा वो जो व्हील चेयर पे आता है, अच्छा ये जो है, अच्छा जिसको दिखता कम है। आप इनको इनके अनुसार शिक्षा तो देंगे, लेकिन इनको दिमाग में बराबर रखें कि भाई सीखने की क्षमता इनमें भी है, ठीक। तो ये डिफरेंशिएशन को आप, ये सेग्रीगेशन को अलग थलग नहीं बिठा के देंगे कि भाई ये तो वैसे भी नहीं सीख सकते, है ना। डिफरेंशिएट नहीं करेंगे इस तरीके से, लेबल नहीं करेंगे आप बच्चों को। दूसरा अगर मैं बात करूं, बिल्कुल सबको साथ लेकर चलेंगे, एग्जैक्टली ठीक बात है। तो वही एक एनालॉजी है, वही प्रकृति वाली, भाई जिस तरह से प्रकृति आपको सेपरेट नहीं करती उस तरह से आप भी सेपरेट नहीं करेंगे बच्चों को या लोगों को, ठीक है। एक से ज्यादा लाइक करने का ऑप्शन भी होना चाहिए। अरे धन्यवाद, आप एक बार कर देते हैं वही काफी है, खुशी मिलती है। तो ये एक बात हुई और ये बहुत ही मतलब एक अच्छी चीज है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, लाइक डिसलाइक से बहुत ऊपर है, बट अच्छा लगता है आप लोग जुड़ते हैं तो मैं याद दिलाती रहती हूँ आपको बीच बीच में, ठीक है। तो एजुकेशनल इंप्लीकेशन में आप टीचर सेंसिटिव रहेगा, डिफरेंशिएट नहीं करेगा, लेबल नहीं करेगा बच्चों को। हो सके तो गवर्नमेंट या जहां से भी वो जुड़ करके टीचर्स का कोऑपरेशन करके या बच्चों में एक माइंडसेट अच्छा तैयार करा के सबको साथ लेके चलेगा। ऐसा नहीं है कि गिफ्टेड बच्चों को आपने पीछे छोड़ दिया फिर आप ध्यान दे रहे हैं उन्हीं चार बच्चों पर, सब पर ध्यान देना है, आपके लिए सब बराबर है। तो एक छोटा सा सेशन हुआ जिसमें हमने मेन मेन चीजें डिस्कस की। बच्चे को सेंटर में रखेंगे, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का इस्तेमाल करेंगे, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन यानी विभेदी अनुदेशन, मतलब जहां जरूरत है जिस तरह की वो तरीके अपनाएंगे, है ना। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं जेंडर सेंसिटिव, हर तरह से सेंसिटिव है आप, यहाँ किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं हो सकता, चाहे लड़का हो लड़की हो, दिखने में दिक्कत हो, चलने में दिक्कत हो, बोलने में दिक्कत हो या कोई और तरह की परेशानी हो, ठीक है। जहां जरूरत होगी स्पेशल टीचर की मदद लेंगे, जो भी आप कर सकते हैं अपनी तरफ से करेंगे, ठीक है। अगर मतलब ये कुछ कुछ चीजें थी, ये इतना काफी है, मुझे लगता है कि ये चीजें आप अगर इतने सेंसिटिव हैं तो चल पाएंगी। कुछ क्वेश्चंस हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे जिससे आपका ये जो चैप्टर है और बेहतर हो पाएगा, ठीक। इसके कुछ कुछ एक्ट्स हैं, पूछे नहीं जाते बहुत ज्यादा, लास्ट वीडियो में कराए थे जो इंक्लूसिव हमने लास्ट टाइम की थी, IEDC और बहुत सारे, बट बहुत ज्यादा यूज के नहीं है, रेयर कभी कहीं पूछे जाते हैं। तो ये एक ब्लेंड था। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कर सकते हैं अपने उन सभी दोस्तों के साथ जिनको सीखने में इंटरेस्ट हो, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लेना और दोस्तों को भी रिकमेंड कर सकते हो। नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, कुछ गजब के क्वेश्चंस करेंगे जो आपको DSSSB, KVS, NVS से लेके हर जगह पर हेल्प करेंगे। Thank you guys, thanks for watching. This was Himanshi signing off. All the very best. धन्यवाद आप सभी का।